तो यहां से हो गया ये एक्स लिंक्ड रेसेसिव की कहानी, ठीक है। इसमें क्या होता है, क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस देखने को मिल रही है। क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस का मतलब, क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस का मतलब बच्चों कि एक बार कोई भी डिजीज अगर मेल को हुई, फिर वो फादर से, या अगर फादर को हुई तो फादर से फिर क्या किसमें जा रही है, डॉटर में, डॉटर से किसमें जा रही है, वो किसमें जा रही है, वो वापस से सन में जा रही है उसके, ठीक है, मतलब डॉटर के सन, फादर के ग्रैंडसन। तो मतलब एक बार ऐसे ऐसे ट्रैवल जो कर रही है उसको हम कहते हैं क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस, ठीक है। हालांकि फादर से अगर कोई भी एक्स लिंक्ड रेसेसिव डिजीज अगर जाएगी किसी फीमेल के पास तो वो कैरियर बनेगी। तो अगर फीमेल जो फादर के साथ, जो अगर मदर नॉर्मल है तो, अगर मदर भी डिजीज या कैरियर भी हो गई तो फीमेल कैसी हो सकती है, डिजीज्ड हो सकती है। क्यों? क्योंकि फिर वो XCXC बन जाएगी, ठीक है। और जनरली अगर फादर XC है तो फिर वो कैरियर ही बनाएगा किसको, फीमेल को, अगर वो मदर जो है वो नॉर्मल है तो। पर अगर मदर, या इस केस में क्या होगा, मदर भी अगर डिजीज है, XCX है, तो क्या होगा, XC इधर से आया और XC इधर से आया, वो बन कैसे गई, डिजीज्ड हो गई। तो ठीक है, तो ये हो गया हीमोफीलिया और कलर ब्लाइंडनेस, इसके खूबसूरत एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। चौथा पॉइंट देख लेते हैं। चौथा पॉइंट कहता है बच्चों कि अगर चिल्ड्रन और पेरेंट्स दोनों ही अफेक्टेड हैं। हमने पहला पॉइंट क्या बोला था, हमने बोला था कि अगर मेल्स और फीमेल्स दोनों अफेक्टेड हैं, यानी हम उस जनरेशन की बात कर रहे थे, अगर मेल्स और फीमेल्स दोनों अफेक्टेड हैं तो वो क्या होंगे, ऑटोसोमल। पर अगर पेरेंट्स और चिल्ड्रन दोनों ही अफेक्टेड हैं तो वो ट्रेट कैसा होगा, डोमिनेंट होगा। सीधी सी बात है, अगर कोई ट्रेट अगर पेरेंट में भी है, पेरेंट भी मान लीजिए कुछ ऐसे डिजीज है या कुछ है, और अगर वो ट्रेट बच्चों में भी दिख गया तो वो डोमिनेंट होगा, तभी तो दिख गया। अगर वो डोमिनेंट ना होता तो क्या वो दिख जाता, क्या वो दिख जाता, वो रेसेसिव हो जाता अगर वो नहीं दिखता तो, ठीक है। अगर children are affected but parents are normal, अगर पेरेंट्स नॉर्मल थे और चिल्ड्रन फिर भी अफेक्टेड हो गए, यानी क्या हुआ, ये एक रेसेसिव ट्रेट हो गया, क्योंकि ये पहले शो नहीं हो रहा था। पर इस वाले केस में क्या था कि फादर पे भी वो ट्रेट शो कर रहा था और क्या हुआ, प्रोजनी में भी वो शो कर गया, यानी ये ट्रेट डोमिनेंट हो गया। पहले वाले केस में अगर आपने देखा, कोई भी पेडिग्री अगर आपने देखी, एनालाइज करी, अगर आपने उसमें देखा कि पहले आप देखेंगे कि एक जनरेशन में मेल्स और फीमेल्स दोनों को हो रही है या नहीं, आपने देख लिया, आपने कहा हाँ हो रही है, तो वो ट्रेट कैसा हुआ, ऑटोसोमल हो गया। अगर उसके बाद हमने ये भी देख लिया कि हाँ मेल्स और फीमेल्स दोनों को हो रही है, पर ये फादर या मदर को भी हो रही थी, तो इसका मतलब ये क्या हुआ, ये डोमिनेंट कैरेक्टर हो गया, क्योंकि ये किसी भी दो जनरेशन में कंटिन्यूअस दो जनरेशन में, लगातार दो जनरेशन में अपने आप को एक्सप्रेस कर रहा है, ठीक है। तो इसी के साथ आते हैं एक क्वेश्चन करने।
ये एक क्वेश्चन है, ये अभी आपका 2023 का ही क्वेश्चन है। प्लीज इसको एक बार पॉज करके लगाने की कोशिश करिए बेस्ड ऑन the rules जो अभी आपको समझाए गए, उन रूल्स के देखते हुए एक बार इसको अटेम्प्ट करिए। पॉज कर लीजिए यहाँ पे वीडियो। उम्मीद है आपने पॉज कर लिया होगा। आइए इसको लगाने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे सॉरी बच्चों, एक चीज मेरे से रह गई। यहाँ पे आपको बताया गया है कि एक्स लिंक्ड रेसेसिव है, या अगर आपको ऐसे बता दिए कि बताया गया है कि ये किसका है, एक मिनट बच्चों, हाँ ये यहाँ पे आपको खाली सिकल सेल एनीमिया का बताया गया है कि ये सिकल सेल एनीमिया का केस है, ठीक है। सिकल सेल एनीमिया ही खाली बताया गया है। अब आप इसको सॉल्व करिए, उम्मीद है हो गया होगा पॉज करके। तो अब आप देखिए इसमें सबसे पहले हम क्या देख सकते हैं। हमारा पहला रूल क्या कहता था? पहला रूल हमारा कह रहा था बच्चों कि अगर मेल्स और फीमेल्स दोनों ही अफेक्टेड हैं एक जनरेशन में तो क्या होगा, वो ऑटोसोमल होगा, ठीक है। ये बात तो बात हो गई थी, ठीक है। तो ये क्या हुआ, ऑटोसोमल हो गया, इसमें तो कोई हमें शक है नहीं। थोड़ा सा बड़ा बड़ा लिख लेते हैं, ऑटोसोमल हो गया, ठीक। 2023 हटा दिया जाए क्योंकि अब 24 आ गया है, है ना। तो आते ऑटोसोमल तो पक्का हो गया, ठीक। अगला हमने क्या देखा था कि अगर मेल्स अफेक्टेड हैं और सिर्फ मेल्स से मेल्स में जा रही है डिजीज तो क्या हुआ, वाई लिंक्ड हो गया। ये तो ऐसा तो नहीं दिख रहा बच्चों। अब आगे आते हैं तीसरा, कह रहे हैं क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस हो एक्स लिंक्ड रेसेसिव होगा, ठीक है। अगर मेल्स अफेक्टेड हैं but the trait shows criss cross inheritance, ठीक है। हीमोफीलिया या कलर ब्लाइंडनेस का एग्जाम्पल था, ठीक है। तो अगर ऐसा है तो क्या होगा, एक्स लिंक्ड रेसेसिव होगा। क्या एक्स लिंक्ड रेसेसिव दिख रहा था आपको उसमें? क्यों? क्योंकि मेल से डॉटर में तो जा, अगर ये मान लीजिए ये फीमेल थी, फीमेल से ये जा तो रहा था पर ये क्रिस क्रॉस नहीं था क्योंकि मेल में भी तो जा रहा है, तो ये एक्स लिंक्ड रेसेसिव नहीं हुआ। अब आते हैं लास्ट पॉइंट पे, सेकंड लास्ट पॉइंट पे, कि अगर चिल्ड्रन और पेरेंट्स दोनों अफेक्टेड हैं तो क्या होगा, ये डोमिनेंट होगा। ट्रेट क्या होगा, डोमिनेंट होगा। चिल्ड्रन और पेरेंट्स दोनों अफेक्टेड हैं, डोमिनेंट तो है बच्चों, ठीक है।
अब आते हैं लास्ट पे, लास्ट आ गया। अगर children are affected but parents are normal, अगर चिल्ड्रन अफेक्टेड है तो रेसेसिव तो नहीं है, तो हमें क्या पता चल गया कि ये ट्रेट जो है वो ऑटोसोमल डोमिनेंट है। ठीक, एग्जाम में क्वेश्चन दो पार्ट में पूछा गया था। क्या पार्ट थे? पहला था कि ये बताइए कि फिनोटाइप क्या है इस मेल का, ये मेल है ये तो पता है। पहला था कि फिनोटाइप बताइए, ठीक, और दूसरा था कि इसका जीनोटाइप बताइए। अब फिनोटाइप आपको पता चला कि नहीं चला? ये क्या ये डिजीज्ड था? ये तो वैसे ही नहीं दिख रहा है डिजीज्ड, तो डिजीज्ड तो नहीं था, ठीक है, डिजीज्ड तो नहीं था। अब डिजीज्ड नहीं था तो क्या हो सकता है? यानी ये पहला पार्ट तो आपने क्लियर कर लिया कि फादर जो है वो डिजीज्ड नहीं है, ठीक है। अब बच्चों क्या आ गया आपका, क्या आ गया आपका? ऑटोसोमल डोमिनेंट आंसर आ गया। अब बच्चों हो गया है खेला। खेला कैसे हो गया? क्योंकि ऑटोसोमल, आपने ये किया क्यों, आपने ये किया क्यों? आपसे पूछा गया था कि मदर का फिनोटाइप बताइए और फादर का जीनोटाइप बताइए, ठीक। तो पहला पॉइंट आपने तो क्लियर कर दिया कि हाँ मदर तो डिजीज्ड है, ये बात तो कोई भी बच्चा बता देगा। पर दूसरा जो इनका जीनोटाइप पूछा गया था उसका क्या करोगे? इनका जीनोटाइप कैसे निकलेगा? आपने ऑटोसोमल डोमिनेंट बता दिया, ऑटोसोमल आपको ये करना ही नहीं था। मैंने शुरुआत में पढ़ाते समय ही बोल दिया था, ये कहीं बात अगर आपने लेक्चर में ध्यान से सुनी हो तो मैंने बोला था कि आप कोई भी डिजीज का नाम याद रखिएगा कि वो क्या है। यहाँ इन्होंने पहले ही सिकल सेल एनीमिया दे रखा था, सिकल सेल एनीमिया दे रखा था, तो आपको क्या पता होना चाहिए कि ये ऑटोसोमल रेसेसिव डिजीज है। अब आप ऑटोसोमल डोमिनेंट निकाल दिए। रूल्स वहीं लगिए जहां पे आपको डिजीज का पता ना हो। जहां डिजीज पता है आप अपने डिजीज का नाम ध्यान रखिए, याद होना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे डिजीज का नाम आपको पता है ऑटोसोमल रेसेसिव है। ऑटोसोमल रेसेसिव पता होने के बाद अब आप करेंगे क्या, आपको ये पता चल गया कि हाँ ऑटोसोमल रेसेसिव है, यानी ये डिजीज जो है वो रेसेसिव कंडीशन में एक्सप्रेस करेगी। आपने पहला पार्ट कर दिया, आपने कहा कि फीमेल जो है यानी जो मदर है वो डिजीज है, ठीक है, कोई बात नहीं, बिल्कुल सही है, क्योंकि वो तो आपको ऐसे ही दिख रहा। अब आपने कहा कि मुझे पता करना है कि इसका जीनोटाइप क्या है फादर का। अगर ऑटोसोमल रेसेसिव डिजीज है बच्चों तो ये डिजीज रेसेसिव कंडीशन में क्या करेगी, एक्सप्रेस करेगी। हो और रेसेसिव कैसे ही होमोजाइगस रेसेसिव ये एक्सप्रेस कर सकता है अपने आप को, है ना। कभी हमने आगे से पढ़ के आए ना कि रेसेसिव अपने आप को तभी एक्सप्रेस कर सकता है जब वो होमोजाइगस कंडीशन में, हेटेरोजाइगस कंडीशन में वो एक्सप्रेस नहीं कर सकता। तो यानी <coughs> आपको ये तो पता चल गया, अगर हम कैपिटल ए स्मॉल ए के फॉर्म में ले लें अभी फिलहाल, तो ये क्या स्मॉल ए स्मॉल ए होगा? क्या ये बात क्लियर है? ये क्या होगा मदर का जीनोटाइप? Small a small a, ठीक। ये बात आपको पता है क्योंकि ये डिजीज्ड है तो ये होमोजाइगस कंडीशन में अपने आप को एक्सप्रेस कर रहा होगा, ठीक। अब फादर का जीनोटाइप, अगर फादर का मान लीजिए जीनोटाइप होता, अगर ये दो ही कंडीशन हो सकती है यहाँ, ये अगर कैपिटल ए, भाई इसमें डिजीज है नहीं, सॉरी डिजीज है नहीं, तो इसमें क्या होगा, एक इंटरवेंशन किसका होगा, कैपिटल ए का होगा, ठीक है। यानी या तो ये कैपिटल ए स्मॉल ए होगा या तो ये कैपिटल ए कैपिटल ए हो सकता है। क्यों हो सकता है? क्योंकि अगर ये स्मॉल ए स्मॉल ए होता तो डिजीज भी होता ना, ये डिजीज हो जाती इसको भी, पर ये डिजीज नहीं हो रही, इसका मतलब एक जो है यहाँ पे ये वाला कैपिटल ए है, ठीक है, कैपिटल ए है। पर यहाँ पे अगर दोनों कैपिटल ए होते, अगर यहाँ दोनों कैपिटल ए होते तो क्रॉस क्या बन रहा होता हमारा, capital A capital A cross with capital A capital A, ये क्रॉस करके आपको क्या मिलता, कैपिटल ए स्मॉल ए। यानी ये क्या होती है, डिजीज कंडीशन है क्या ये? बहुत से बच्चों को लगेगा डिजीज कंडीशन है, डिजीज कंडीशन नहीं है बच्चों ये, क्योंकि ये ऑटोसोमल रेसेसिव कंडीशन है। तो रेसेसिव कंडीशन में ये सिर्फ स्मॉल ए स्मॉल ए वाला डिजीज कंडीशन होगी, बाकी कोई डिजीज कंडीशन है ही नहीं। आप समझ रहे हो? इसीलिए मैं ये एग्जाम्पल लेके आया क्योंकि ये थोड़ा अलग था। तो ये डिजीज कंडीशन है सिर्फ स्मॉल ए स्मॉल ए। तो अब ये अगर ऐसा हमने किया होता, ऐसा हुआ होता, तो क्या सारे इंडिविजुअल्स इसमें देखिए, सारे जितने भी आप कॉम्बिनेशंस बना लें, सारे combination capital A small A बनेंगे। कैपिटल ए स्मॉल ए बनेंगे तो सारे ही इंडिविजुअल्स क्या होंगे, डिजीज फ्री होंगे। क्या? क्योंकि एक अलील क्या है, कैपिटल ए है। तो ऐसा तो नहीं दिख रहा हमें, क्योंकि 50% तो दिख रहे हैं कि क्या है, डिजीज है, और 50% जो है वो डिजीज नहीं है। तो दूसरा वाला केस देख लेते हैं, क्या है, स्मॉल, भाई मदर का तो हमें पता चल ही गया ना, मदर का तो हमें पता है कि वो डिजीज है, यानी स्मॉल ए स्मॉल ए है। दूसरा केस देख लेते हैं, कैपिटल ए स्मॉल ए, इसको हमने जब क्रॉस कराया तो क्या बना, कैपिटल ए स्मॉल ए और स्मॉल ए स्मॉल ए भी बना। जब इसको करेंगे पूरा, अगर आप इसको क्रॉस बनाएं तो इसका क्रॉस बनेगा, आओ बना ही लिया जाए, कैपिटल ए स्मॉल ए, ठीक है, oh no, capital A small A और स्मॉल ए स्मॉल ए, क्या बनेगा, capital A small a small a small a, capital A small a और स्मॉल ए स्मॉल ए, यानी ये 50% चांस दिख रहे हैं किसके, डिजीज कंडीशन की, क्योंकि दो स्मॉल ए स्मॉल ए हैं और दो कैपिटल ए स्मॉल ए हैं। इसका मतलब आधे जो होंगे वो डिजीज होंगे और आधे डिजीज नहीं होंगे, वही कंडीशन तो दिख रही बच्चों। तो ये इसका क्या हो गया, genotype capital A small a, ठीक, इसमें कोई डाउट? अब आप इसको एक्सप्रेस कर लीजिए जैसे ये एक्सप्रेस करते हैं। सिकल सेल एनीमिया में मेनली हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं हमेशा किस फॉर्म में, आओ एक बढ़िया सा कलर लिया जाए फिर बताया जाए, ऐसे क्यों बताएंगे, एटीट्यूड, यानी ये इसको हम एक्सप्रेस कर देंगे HbA और HbS में। यहाँ बच्चों HbS जो है वो सिकल सेल एनीमिया को हम कहते हैं, एनीमिक मतलब डिजीज्ड जीन अलील है, और ये क्या है, नॉर्मल अलील है HbA, ठीक। यानी यहाँ पे जो हम सिकल सेल वाले को कहते थे वो स्मॉल ए हुआ, ठीक, ठीक है। जो डिजीज कॉजिंग है उसको हम सिकल सेल वाला कह रहे हैं, S for sickle cell anaemia, ठीक है। तो ये हो गया इसका आंसर HbA और HbS, ठीक है। कोई डाउट? उम्मीद है नहीं होगा। तो ये कुछ चीजें हैं। कुल मिला के आपको मैं यही बताना चाह रहा था इस क्वेश्चन के माध्यम से कि कुछ चीजें, कुछ ही डिजीज हैं, और एग्जामिनर आपको इसीलिए इसने यहाँ पे 3 जनरेशन दी। आप देखिए 3 जनरेशन दी उसको, ये यही समझ रहा है कि आपको ये बात पता है कि वो ऑटोसोमल रिसेसिव डिजीज है। ऑटोसोमल रिसेसिव जैसे ही आपको पता चला, भाई पहला क्वेश्चन आपने ऐसे ही कट से सॉल्व कर दिया क्योंकि आपने देखा डिजीज है सिकल सेल एनीमिया, आपने सीधे मार दिया। दूसरे क्वेश्चन में ही वो आपको जज कर रहा था क्योंकि वो जान रहा है कि आपको ये पता है कि ऑटोसोमल रिसेसिव डिजीज है। अब वो आपको वो ये भी समझ रहा है कि आपने ये पता कर लिया है, अब आपको ये देखना है। तो इसमें भी उसने आपको बता दिया कि 50% जो है वो अफेक्टेड है, 50% अफेक्टेड नहीं है। तो आपको अब पता ही कि आपको सिर्फ एक ये चेकर बॉक्स बनाना था और आपको देख लेना था, है ना, कितना आसान था ये। पर ये इसमें अगर आप उस मतलब माया उसमें क्या कहते हैं चक्रव्यूह में अगर आप फंस जाते तो आप फंस जाते। तो बस यही मैं आपको बताना चाह रहा था बच्चों। आते हैं बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंस ऑफ मेंडलिज्म। क्या मेंडलिज्म की बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंस है? इन्होंने इनके कुछ कीवर्ड्स देखिएगा कि प्लांट ब्रीडर्स को मतलब हेल्प मिली बहुत ज़्यादा, क्योंकि कभी भी क्रॉप जब डिजायर्ड कैरेक्टर्स के बनाने थे तो उसमें इनका जो है बहुत इन्होंने बहुत हेल्प करी। हेल्प क्या करी भाई इनके, इन्होंने तो बताया क्या डोमिनेंट क्या ट्रेट इधर उधर, तभी तो हम डिजायर्ड क्वालिटीज के बना पा रहे हैं, ठीक। एनिमल ब्रीडर्स ने भी यूज़ किया क्वालिटी ऑफ पोल्ट्री और कैटल को इम्प्रूव करने के लिए। यूजेनिक्स और पेडिग्री एनालिसिस में भी काम आया ह्यूमंस की, ठीक है। पेडिग्री एनालिसिस में जब आपने कोई देखा कि कोई जेनेटिकल डिफेक्ट है या कुछ उसमें प्रॉब्लम है किसी चाइल्ड में, तो आपने उसका अबॉर्शन करा दिया। तो इस तरह से ऐसे भी ये सब चीज़ें भी करा लेते हैं हम लोग, ठीक। एनालिसिस कर लेते हैं, दो कपल को आप एनालिसिस कर सकते हैं कि हाँ ये डिजीज़ आपके हो सकती है, ये सब भी हो सकता है, ठीक। और फाउंडेशन ऑफ मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स, भाई इन्होंने ही जीन बताया, मतलब फैक्टर बताया और सब कुछ इन्होंने ही बताया, शुरुआत इन्होंने ही करी, ठीक है, जेनेटिक्स की, इसीलिए इनको फादर ऑफ जेनेटिक्स कहा जाता है। चलो बच्चों आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए।
आगे बढ़ते हैं बच्चों, आप शायद बोर हो गए होंगे, पानी वानी पी लीजिए, उसके बाद कंटिन्यू करिए, क्योंकि अब हम चल रहे हैं सेकेंड पार्ट पे, क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस। एक मिनट, मुझे लग रहा है हमको छूट रहे हैं क्या, अभी आगे देख लेंगे। क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस पे आते हैं। क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस क्या कहती है बच्चों? इनका कहना है कि क्रोमोसोम्स अकर करते हैं एक पेयर्स में, ठीक है, just like alleles of Mendelian factors, ठीक। क्या कह रहे हैं ये जो है, ये क्रोमोसोमल थ्योरी जो है बाद में रीडिस्कवर किया गया मेंडल को, ठीक है, कुछ मॉडिफिकेशन किए गए मेंडल की लॉज में, थ्योरीज में, उसमें, ठीक है। कई कुछ साइंटिस्ट थे, शमाक, ठीक है, और ये सब कुछ साइंटिस्ट थे जो आए और उन्होंने कहा कि देखो हम ये तो गलत हुआ, उनको ध्यान नहीं दिया गया और आप लोग ध्यान नहीं दिए, और मैं बताता हूँ, मैं थोड़ा मॉडिफाई करके उनकी बात को समझाने की कोशिश करता हूँ। आए फिर ये क्रोमोसोम, इन्होंने कहा क्रोमोसोम जो है वो आकर हो रहे हैं एक पेयर में जहां एलील्स ऑफ मेंडेलियन फैक्टर, यानी जीन्स के दो पेयर्स एलील्स, ठीक। होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट हो रहे हैं ड्यूरिंग मियोसिस, ठीक, like the pair of similar और डिसिमिलर एलील्स, ठीक। जैसे कि दो एलील्स सेपरेट होते हैं दो पार्ट में, कैपिटल ए स्मॉल ए, वैसे ही क्रोमोसोमल पेयर्स भी सेपरेट हो रहे हैं, ठीक है। Dissimilar alleles of Mendelian factor sequence at the time of gamete formation. Gamete formation में ही क्या हो रहे हैं, एलील्स सेपरेट हो रहे हैं, एक्स और वाई, है ना, एक्स अलग और गैमीट्स का फॉर्मेशन होता है। आगे आते हैं, different chromosomes orient and separate independently during meiosis like Mendelian factors. Meiosis के समय अलग अलग क्रोमोसोम्स अपने आप को अलग तरह से ओरिएंट करते हैं, कब? मेंडेलियन फैक्टर्स की तरह, जीन्स में। मेंडेलियन फैक्टर्स क्या है? बेसिकली जीन्स हैं, ठीक है। Paired condition of both is restored during fertilization. Fertilization होता है तो पेयर्ड कंडीशन क्या होती है? इधर से फादर से एक्स आया, मदर से फादर से एक्स आया, मदर से भी एक्स आया, तो पेयर्ड कंडीशन वापस एक्स का एक क्या हो गया, पेयर बन गया, यानी ये जो पेयर्ड कंडीशन थी वापस रिस्टोर हो गई। यही कुछ ऐसा दोनों में ही होता है, ठीक है। Mendelian factors and chromosomes maintain their individuality from generation to generation, ठीक है, ये कुछ हो गया। अब आते हैं बच्चों एक अलग दुनिया में। मेंडल साहब ने कुछ बताई थी बातें, ठीक है, उनके अलावा कुछ अलग बातें भी निकली, ठीक। जैसे मेंडल साहब ने बताया था कई बातें, उसके अलावा ये बातें कुछ अलग आई। ये है क्रोमोसोम, ठीक है, ये हो गया होमोलोगस क्रोमोसोम, ठीक। लिंकेज क्या होता है बच्चों? Tendency of two or more genes of same chromosome to remain together during the process of inheritance. ये दो होमोलोगस क्रोमोसोम्स हैं, यहाँ हमने बताया कोई जीन है, ठीक है, कोई जीन प्रेजेंट है, ठीक है, कोई जीन प्रेजेंट है, यहाँ पे भी कोई जीन प्रेजेंट है, ठीक है। अब ये दो जीन जो हैं, ठीक है, ये दो जीन एक साथ लगा, मतलब अगली जनरेशन में भी ऐसे ही इनहेरिट हो जाएं, सॉरी अगली जनरेशन में भी ऐसे ही इनहेरिट हो जाएं, कोई चेंज ना आए, तो हम इसको कहते हैं लिंक्ड जीन्स। ये दोनों लिंक्ड जीन हो गए। असल में कई चीज़ों से ये इफेक्ट पड़ता है। सपोज यहाँ पे capital small a small a small a हो गया, ये स्मॉल बी हो गया, ठीक। यहाँ पे भी हमने देखा कि इनकी जो अगली जनरेशन थी उसमें भी स्मॉल ए और स्मॉल बी पाया जा रहा है। ऐसा नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? क्योंकि क्रोमोसोम के सेपरेशन के समय पे क्रॉसिंग ओवर का एक फिनोमेना होता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में बच्चों यही तो एक खास बात थी कि वेरिएशन का हमें एक चांस मिलता है, वेरिएशन होता है। अगर ये वेरिएशन भी ना हो तो काफी हद तक ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन को रिजेंबल करने लगेगा कि सेम चीज पास ऑन हो रही है अगली जनरेशन में। पर हमारे केस में क्या होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में चेंजेस आते हैं। क्यों? क्योंकि मियोसिस होती है, क्रॉसिंग ओवर होता है, और जो क्रोमोसोम के पार्ट हैं वो अलग अलग सेपरेट होते हैं, ठीक है। मतलब कुछ पार्ट एक क्रोमोसोम का दूसरे क्रोमोसोम पे चला जा रहा है, ठीक है, और पहले वाले का दूसरे पे और दूसरे का पहले पे जा रहा है। ये जो एक्सचेंज है, ये ब्लॉक्स ऑफ यानी पार्ट या ब्लॉक्स ऑफ क्रोमोसोम, इसको हम कहते हैं क्रॉसिंग ओवर। ये क्रॉसिंग ओवर का फिनोमेना जब ना हो पाए प्रॉपरली एक पर्टिकुलर पार्ट में, और दो जीन्स जो हैं वो एक साथ इनहेरिट हो जाएं, दो या दो से ज़्यादा जीन्स इनहेरिट हो जाएं, तो हम उसको क्या कहते हैं, लिंक्ड जीन्स कहते हैं, या इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, लिंकेज, ठीक है। यानी आपको कोई अलग ही नहीं कर पा रहा है, समझ रहे हैं, रिलेट मत करिए ज़्यादा, आप ज़्यादा रिलेट कर जाते हैं, आपको कोई अलग ही नहीं कर पा रहा है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, लिंकेज के प्रोसेस हो गया। कई चीज़ों से इफेक्ट होता है इनका। आइए पहले आगे बढ़ते हैं। कंप्लीट लिंकेज और इनकम्प्लीट लिंकेज, दो तरह की लिंकेज पाई जाती हैं बच्चों, कंप्लीट लिंकेज और इनकम्प्लीट लिंकेज। क्रॉसिंग ओवर इसमें जो होता है दो एलील्स के बीच में वो एब्सेंट होता है। दो एलील्स का मतलब ये जो दो जीन है, ठीक है, ये भी एक अलील है, मैंने आपको पहले बताया था शुरुआत में कि ये दो, एक एलील इधर एक एलील इधर, ठीक है, ऐसा कुछ होता है, ठीक है। ये दोनों मिलके एक जीन बना रहे हैं, ठीक है। तो एक इन दोनों के बीच में, दो एलील के बीच में जब क्रॉसिंग ओवर ना हो पाए, पेन चेंज करो चर्च से, जब इन दोनों के बीच में क्रॉसिंग ओवर ना हो पाए तो हम इसको कहते हैं कंप्लीट लिंकेज, ठीक है। मतलब क्रॉसिंग ओवर हो रही होगी कहीं और, यहाँ पे नहीं हो रही है, ठीक है। मतलब हो सकता है कहीं और हो रही हो, नीचे हो रही हो, यहाँ पे कहीं हो रही हो, क्रॉसिंग ओवर तो होगी ही। क्रॉसिंग ओवर नहीं होगी तो ये रिजेंबल कर जाएगा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो क्रॉसिंग ओवर तो हो रही है बच्चों, लेकिन यहाँ पे इन दोनों के बीच में कोई वो नहीं हो रहा है, ठीक है, इनको कोई अलग नहीं कर पा रहा है, आप समझ रहे हैं। तो इन दोनों को अलग नहीं कर पा रहा है तो ये क्या हो गए, लिंक्ड जीन्स हो गए, ठीक है। तो कई बार कई चीज़ों से इफेक्ट होता है, पर यहाँ पे ये जो होगा ये क्या होगा, कंप्लीट लिंकेज होगी अगर ये इन दोनों को अलग नहीं कर पा रहा है, ठीक है, यानी कंप्लीट लिंकेज है। पेरेंटल कॉम्बिनेशंस जनरली 100% होंगे, मतलब ज़्यादातर जितनी ज़्यादा लिंकेज कंप्लीट होगी उतने ज़्यादा पेरेंटल कॉम्बिनेशंस होंगे, ठीक है। ये पॉइंट आप काट दीजिए, पर पेरेंटल 100% और 0% वाला पॉइंट काट दीजिए, पर पेरेंटल कॉम्बिनेशंस ज़्यादा होंगी किससे, रिकॉम्बिनेंट से, ठीक है। क्यों होंगी, क्योंकि लिंक्ड जीन्स जब इनहेरिट हो जाएंगे तो क्या होगा, रिकॉम्बिनेंट्स नहीं बनेंगे। रिकॉम्बिनेंट्स का मतलब जब क्रॉसिंग ओवर ज़्यादा होके, क्रॉसिंग ओवर प्रॉपर हो और अलग अलग वेरिएशन के साथ जो है प्रोजनी वो बने, ठीक है। इनकम्प्लीट डोमिनेंस में, सॉरी इनकम्प्लीट लिंकेज में क्रॉसिंग ओवर हो रही है प्रॉपर, हो रही का मतलब हो उसमें भी रही है, लेकिन यहाँ पे उन दोनों जो जीन्स के बारे में हमने एलील्स के बारे में बात किया था यहाँ पे भी हो रही है, ठीक है। तो ये हो गया इनकम्प्लीट और कंप्लीट डोमिनेंस। बहुत ज़्यादा ये आपको इसमें डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। फैक्टर्स अफेक्टिंग लिंकेज, जब डिस्टेंस बिटवीन लिंक्ड जीन्स बढ़ जाती है, यानी ये अगर एक ऐसे है और एक ऐसे है तो इनकी लिंक्ड हो, मतलब अगले जनरेशन में लिंक्ड जीन्स कहलाने का बहुत ज़्यादा वो नहीं होता है, क्योंकि ये अगली जनरेशन में ट्रांसफ़र हो जाए इसके चांसेस कम है, बहुत पास ही होंगे तभी ये अलग नहीं हो पाएंगे, अदरवाइज यहाँ पे दूसरा क्रोमोसोम आया और उसने इनको अलग कर दिया बच्चों। तो दूरियां जो हैं वो ज़्यादा रखने से दूसरे जो हैं वो आके बीच में तोड़ देते हैं, ठीक है। तो दूरियां कम रखनी चाहिए, ठीक है, अगर आपको लिंक्ड रहना है तो। ज़्यादा दिमाग नहीं बच्चों, <laughs> इधर ही रहिए। तो अगला है एज ऑफ ऑर्गेनिज्म। जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है ऑर्गेनिज्म की, ठीक है, लिंकेज पे फर्क पड़ता है, ठीक है। और एक्सपोजर टू एक्सरेज, जैसे जैसे एज बढ़ेगी लिंकेज क्या होगा, कम होगा या ज़्यादा होगा? आइए बढ़ते हैं अगला, एक्सपोजर जो है एक्सरेज का। एक्सरेज जितनी ज़्यादा बढ़ेंगी उतना ज़्यादा आपने सुना होगा कि एक्सरेज ज़्यादा होने पे म्यूटेशन हो गया, ठीक है। तो म्यूटेशन होना या वेरिएशन होना उसमें ज़्यादा होता है, यानी ये लिंकेज को कम करेगा, ठीक है। और ये टेम्परेचर जैसे जैसे बढ़ेगा वैसे भी लिंकेज कम होगी कि बढ़ेगी? अभी तो आप ही बताइए, बढ़नी चाहिए मेरे हिसाब से टेम्परेचर, ठीक। आगे बढ़ते हैं। ओह नो, आओ अब आते हैं मॉर्गन चाचा पे। अब आते हैं बच्चों लिंकेज के बारे में। इन्होंने क्या किया, ये एक्सपेरिमेंट जो था कि TH Morgan ने किया, TH Morgan, ठीक है। इन्होंने ये आए, इन्होंने लिंकेज पे थोड़ा सा स्टडी किया। स्टडी इन्होंने ऑब्जेक्ट किसको लिया, ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर यानी फ्रूट फ्लाई मक्खी, ठीक। तो इन्होंने जब ऐसा किया, इन्होंने मक्खी ली तो उसके फ़ायदे क्या हुआ, मक्खी क्यों ली, क्योंकि सबसे बढ़िया बात इसमें ये थी कि एक तो छोटी थी, ठीक, शॉर्ट लाइफ स्पैन था, ठीक है, खाने पिलाने में कोई दिक्कत नहीं थी, ठीक है, कई सारी प्रोजनीज बहुत जल्दी प्रोड्यूस करती थी, ठीक है, और मतलब पॉपुलेशन इंक्रीज आराम से करा लेते थे, लेबोरेटरी में रखने में आसानी थी इनको, ठीक है, ये उसको मतलब प्रॉपर फीड वगैरह आराम से कर लेते थे, कोई दिक्कत नहीं थी, रॉटन फ्रूट्स पे ही लगती है जनरली, ठीक है। तो ये कुछ बातें थी। तो इन्होंने लिंकेज को स्टडी किया किस पे, ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर पे, ठीक है। तो आइए कुछ इनकी बातें देख लेते हैं, कहाँ इन्होंने क्या देखा, कुछ लिंकेज देखी, कुछ रिकॉम्बिनेशन देखा, ठीक है। तो इन्होंने पहले लिया रेड आई, ठीक है, रेड आइड क्या था, मक्खी थी, ठीक, जिसकी रेड आई थी, और दूसरी क्या थी, वाइट आई थी, ठीक। जो रेड वाली थी वो वाइल्ड टाइप की थी, ठीक। जब इन्होंने इसको क्रॉस करा के देखा रेड आइड और वाइट आइड को, अच्छा ये क्रॉस कैसा था, ये इन्होंने क्रॉस जो कराया ये रेसिप्रोकल क्रॉस कराया, ठीक है। रेसिप्रोकल क्रॉस अभी हमने पढ़ा था, क्या कर रहे थे ये, मेल को एक बार एक कैरेक्टर का लिया, दूसरी बार दूसरी का, ठीक है। मतलब अब एक बार हमने इधर इनको लिया रेड आई को फीमेल लिया, और दूसरी तरफ क्या लिया, रेड आइड को मेल लिया, ठीक। मतलब ऐसे या तो ऐसे देख लिए या ऐसे देख लिए कि रेड आइड फीमेल ली, दूसरी बार रेड वाइट आइड फीमेल ली, ठीक। तो इन्होंने दो बार क्रॉस कराया, रेसिप्रोकल क्रॉस कराया, ठीक है, इंडिविजुअल्स वही थे। तो इन्होंने कराया, जब क्रॉस कराया तो इनको मिला क्या, रेड आइड फीमेल और रेड आइड मेल। क्या जब इन्होंने वाइल्ड टाइप की फीमेल ली, जब वाइल्ड टाइप की फीमेल ली तो क्या करा, वाइट आई और रेड आई का जब क्रॉस कराया गया तो दोनों ही रेड मिले, यानी दोनों ही वाइल्ड टाइप के मिले। फिर इन्होंने उसके बाद जब आगे क्रॉस कराया, जब उसके बाद कराया तो इन्होंने क्या देखा, इन्होंने देखा कि इन्होंने देखा बच्चों कि इन्होंने दोबारा जब लिया तो ऑल रेड आइड फीमेल्स मिली, ठीक, सारी रेड आइड फीमेल्स मिली और मेल्स क्या मिले, मेल्स जो थे वो आधे जो थे वो रेड आइड थे और आधे जो थे वो वाइट आइड थे, ठीक है, आधे जो थे वो रेड आइड थे और आधे जो थे वो वाइट आइड मेल्स थे, ठीक है। इसके आगे अब हमने क्या देखा, इसके आगे अब हमने क्या देखा, हमने देखा कि ये आधे वाइट आइड मेल्स थे और आधे रेड आइड मेल्स थे, ठीक है। आगे अगले उसमें हमने क्या देखा, अगले पे आते हैं, जल्दी से देखते हैं, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे इस पर, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है ये, ठीक है। इसमें हमने क्या किया, पेरेंट्स को क्या लिया, वाइट आइड, और वाइट आइड क्या ली, फीमेल ली। अभी हमने वाइट आइड वाइल्ड वैरायटी की क्या ली थी, फीमेल ली थी, अब हमने म्यूटेंट वाली ली, ठीक। म्यूटेंट वाली हमने वाइट आइड ली, तो हमने क्या देखा कि यहाँ से हमने जब कराया क्रॉस तो हमें रेड आइड फीमेल मिली पर वाइट आइड मेल मिला। वाइट आइड क्यों मेल मिला, यहाँ पे ये बात ध्यान रखिएगा, अभी हम आगे इसको पॉइंट आउट करेंगे। ये बात बहुत सोचने वाली है कि जब हमने वाइट, पहले हमने जब रेड आइड फीमेल ली थी तो क्या था, तो फिर दोनों में वो ट्रांसफर हो रहा था, ठीक। जब हमने, क्योंकि वाइट आइड हमने क्या लिया था, मेल लिया था, तो क्या था, दोनों में रेड आइड मेल बना और उसके बाद फिर क्या बना, मेल्स में वाइट पहुंचा, ठीक। पर जब हमने यहाँ पे देखा रेड आइड लिया और वाइट आइड मेल लिया, तो हमने देखा कि आधे जो थे वो वाइट आइड थे और आधे जो थे वो रेड आइड फीमेल्स थी, ठीक। ये हम F2 generation देख रहे हैं, ठीक। F1 generation में हमने देखा था कि जब हमने वाइट आइड और रेड आइड लिया, वाइट आइड फीमेल ली, ठीक, तो हमने क्या देखा कि वाइट आइड मेल जो था, सॉरी रेड आइड फीमेल और वाइट आइड मेल बना, ठीक। उसके बाद जब हम आगे बढ़े तो हमने देखा कि ये आधे वाइट आइड बने और आधे रेड आइड बने। अब आप इसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होने लग गए होंगे, मुझे भरोसा है आप पे, ठीक। आधे वाइट आइड मेल्स बने। कुल मिला के इनका कहना क्या है, मुद्दे की बात यह है कि ये कहना चाह रहे हैं कि जब, क्योंकि ये जो आई कलर का जीन होता है ये एक्स लिंक्ड होता है, ठीक, एक्स वाले क्रोमोसोम पे प्रेजेंट होता है। ये सारी कहानी बस एक नज़र देखने की थी, ठीक। पहली बात तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, ठीक, इंपॉर्टेंट ये नहीं है बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो ये इसमें बस हमें मुद्दे की बात ये याद रखनी है कि आई कलर का जो ये जीन है ये प्रेजेंट होता है एक्स क्रोमोसोम पे, ठीक। और एक्स क्रोमोसोम जो है वो आपका मदर से सन में तो ट्रांसफर हो सकता है, पर मदर से फादर से सन में ट्रांसफर नहीं हो सकता है। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि वो वाई क्रोमोसोम देता है सन को, ठीक है। तो मदर से सन में ट्रांसफर हो सकता है पर फादर से सन में ट्रांसफर नहीं हो सकता है। तो these एक्स लिंक्ड वाले जो भी होंगे वो लिंकेज जो होगी वो मदर टू सन होगी, ठीक है। फादर टू डॉटर हो सकती है पर फादर टू सन नहीं हो सकती है। बस ये यही मुद्दे की बात समझाना चाह रहे हैं, इससे ज़्यादा कुछ है नहीं। तो इसमें बहुत ज़्यादा अपना समय बर्बाद मत करिएगा, बोरिंग बहुत लग रहा होगा, दैट मैं मानता हूँ, मैं खुद ये बात मान रहा हूँ, तो फिर बात ही ख़त्म। क्रॉसिंग ओवर के बारे में हम पढ़ चुके हैं कि क्रॉसिंग ओवर क्या होता है, म्यूचुअल एक्सचेंज ऑफ, अरे चचा हटो, ठीक है, एक्सचेंज ऑफ, अरे यार क्या कर रहे हो, काहे परेशान कर रहे हो। तो बच्चों mutual exchange of blocks of homologous chromosomes, ठीक, rejoining of chromosomes in the synaptonemal complex, synaptonemal complex वगैरह बनते हैं जब क्रॉसिंग ओवर होता है, और कायस्मेटा फॉर्मेशन वगैरह होता है कायस्मा का। आगे बढ़ते हैं सेक्स डिटर्मिनेशन पे, मुद्दे की बात करते हैं। सेक्स डिटर्मिनेशन ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसमें कोई ना कोई क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है एक दो नंबर में, ठीक है। तो वो मॉर्गन वाला पार्ट जो मक्खी वाला था वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं था, ठीक है। तो आप इस मुद्दे पे आइए, क्या कह रहे हैं, फ्रूट फ्लाई और ह्यूमन बींग्स में सेक्स डिटर्मिनेशन कैसे होता है, ठीक, ड्रोसोफिला में और इस ह्यूमंस में क्या होता है। मेल्स जो फीमेल्स जो होती हैं उसमें दो एक्स क्रोमोसोम्स होते हैं और मेल्स में XY present होता है, ठीक है। ये दिख रहा होगा, उम्मीद है मुझे दिख रहा होगा आपको, ठीक है, अब दिख रहा है। बर्ड्स के केस में क्या होता है, बर्ड्स के केस में क्या होता है, बर्ड्स के केस में फीमेल्स जो है वो क्या होती हैं, फीमेल्स जो है वो ZW पाया जाता है, ठीक। हेटेरोगैमेटिक फीमेल्स होती हैं, हेटेरोगैमेटिक यानी अलग अलग गैमेट्स होते हैं वो होते हैं, ठीक है, मतलब अलग अलग एलील्स, ठीक, अलग अलग क्रोमोसोम्स, ठीक, ZZ, ठीक। आगे आते हैं और लास्ट में हमने किसका देखा, प्लांट्स का देख लेते हैं, प्लांट्स का देखते हैं। प्लांट्स में क्या होता है, अगर सीधी सी बात है, फीमेल्स में अगर क्रोमोसोम, अगर वाई क्रोमोसोम एब्सेंट है तो क्या होगी, वो फीमेल होगी। अगर वाई क्रोमोसोम दिख रहा है, अगर वाई क्रोमोसोम एब्सेंट है तो क्या होगी, ये फीमेल होगी, और अगर वाई क्रोमोसोम प्रेजेंट है तो बस ये मेल होगा। सीधी सी बात है इनकी, ज़्यादा लफड़ा नहीं प्लांट्स में। हनी बीज, हनी बीज का इंपॉर्टेंट है बच्चों, हनी बीज में क्या होता है, वर्कर्स पाई जाती हैं, क्वींस पाई जाती हैं, और ये क्या होती हैं, डिप्लॉयड होती हैं, ठीक। 32 क्रोमोसोम्स होते हैं। ड्रोन्स क्या होते हैं, 16 क्रोमोसोम्स होते हैं, हैप्लॉयड होते हैं, ठीक। आपने देखा होगा क्वीन से कैसे जब वर्कर्स बनती हैं और ठीक है, वर्कर्स क्या होते हैं, जो काम करती हैं, जो आपको जनरली दिख जाती हैं, ठीक। वर्कर्स जो होती हैं वो काम करती हैं, ड्रोन्स भी होते हैं वो काम करते हैं, ठीक। क्वीन क्या होती है, queen as the name suggest she is a queen, वो कोई काम नहीं करती। तो इसमें सिलेक्शन का क्या होता है क्राइटेरिया कि बस डिप्लॉयड है तो वो वर्कर या क्वीन होगी, और ड्रोन्स होंगे अगर वो तो वो हैप्लॉइड होंगे। इसीलिए आपको ये भी पता होगा कि ड्रोन्स हमेशा स्टेराइल माने जाते हैं, यानी ये फर्टिलाइजेशन में पार्ट नहीं लेते हैं, ये पार्थिनोजेनेसिस से फॉर्मेशन होता है इनका, ठीक है। मतलब ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का एक टाइप हुआ, ठीक। तो इसमें हैप्लॉइड होते हैं, ठीक है। अगला आता है ग्रास हॉपर। ग्रास हॉपर में मेल्स जो होते हैं वो एक्सो टाइप के होते हैं और फीमेल्स जो होती हैं वो XX type की होती हैं। यानी इसको आप ऐसे देखिए कि मेल्स जो होते हैं उसमें एक एक्स क्रोमोसोम कम होता है। भाई उसमें मेल कैरेक्टर बढ़ाना है ना, तो उसमें क्या करेंगे, एक एक्स क्रोमोसोम कम कर देंगे, तभी तो वो फीमेल से थोड़ा सा एक्स कैरेक्टर यानी फीमेल कैरेक्टर से कम होगा। ये बस मैं ऐसे आपको याद करने के लिए बता रहा हूँ कि XX है तो ज़्यादा फीमेल कैरेक्टर होगा और एक्स क्रोमोसोम नहीं है एक, तो क्या होगा, ये फिर मेल कैरेक्टर को होगा, क्योंकि फीमेल कैरेक्टर कम हो गया, सीधी सी बात है। या तो आप मेल कैरेक्टर बढ़ा दो, ठीक है। अच्छा, यही हमने पीछे क्या बात करी थी, बर्ड्स के केस में बात करी थी, वो एकदम अलग था। सबसे अलग जो है वो बर्ड्स का है। इसको जरूर याद रखिएगा कि फीमेल्स जो होती हैं वो हेट्रोगैमेटिक होती हैं, ZW type की, ठीक। बर्ड्स हैं या चिकन्स वगैरह जो भी हैं, ये आपके हेट्रोगैमेटिक मानी जाती हैं, ठीक है। ये एक अलग टाइप का है, वो याद रखिएगा, वो इंपॉर्टेंट भी है। ग्रास हॉपर का भी अच्छा है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक बात और, एक्स क्रोमोसोम दिया किसने था, हैंकिंग ने दिया था। हैंकिंग ने एक्स क्रोमोसोम को डिस्कवर किया था। ये आपके शायद उसमें होगा, ठीक है, जो आपको साइंटिस्ट की शीट दी गई थी उसमें मेरे ख्याल में होगा, एक्स क्रोमोसोम को डिस्कवर किया गया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कलर ब्लाइंडनेस। अब आते हैं कुछ मेंडेलियन डिसऑर्डर्स आते हैं, कलर ब्लाइंडनेस के बारे में बात करते हैं। कलर ब्लाइंडनेस एक जनरली मेन में दिखने वाली डिजीज है, ठीक है। जीन फॉर कलर ब्लाइंडनेस किस पे होता है, एक्स क्रोमोसोम पे होता है। जीन ऑफ कलर ब्लाइंडनेस कहाँ पे पाया जाता है, एक्स क्रोमोसोम पे पाया जाता है, जहाँ पे XCY जो हो गया वो कलर ब्लाइंड होगा, सीधी सी बात है, क्योंकि ये मेल है। पर अगर फीमेल की बात करें तो एक पे अगर प्रेजेंट है तो वो कैरियर होगा और दोनों पे प्रेजेंट है तो वो कलर ब्लाइंड होगा, ठीक है। अब आते हैं ह्यूमन जेनेटिक डिसऑर्डर्स पे।
ठीक है। ह्यूमन जेनेटिक डिसऑर्डर्स में सबसे पहला क्या है? हीमोफीलिया, ठीक है, हीमोफीलिया पहला है, ठीक है। सबसे पहले protein involved in clotting of blood is affected, सीधी सी बात है। क्लॉटिंग ऑफ हीमोफीलिया बच्चों है क्या? हीमोफीलिया में बेसिकली ब्लड की कमी हो जाती है क्योंकि हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन प्रॉपर नहीं हो पाता है, ठीक है, वो ऑल्टर कर जाता है, ठीक है। तो इसमें एक्स लिंक्ड रेसेसिव डिजीज है, ये बात आपको याद रखनी थी, ये बात हो चुकी थी हमारी कि ये बातें आप याद रखेंगे। एक्स लिंक्ड रेसेसिव डिजीज है ये, ठीक है। हीमोफीलिया में चेन्स होती हैं, ठीक है, हीमोफीलिया में कुछ चेन्स होती हैं। कुल मिला के आप इतना भी अगर याद रखते हैं तो फिलहाल इतना बहुत है, ठीक है। सिकल सेल अनीमिया में ऑटोसोमल रेसेसिव ट्रेट है, ठीक है। सिकल सेल अनीमिया में हेट्रोजाइगस फॉर्म में ये एक्सप्रेस नहीं करता है क्योंकि ये ऑटोसोमल रेसेसिव ट्रेट है। ऑटोसोमल रेसेसिव ट्रेट है तो ये क्या होगा, होमोजाइगस रेसेसिव वाले केस में ये एक्टिव होगा, ठीक। ये जो होगा वो डिजीज होगा। कई बार कहा जाता है कि ये वाले जो हैं ये मलेरिया से बचे रहते हैं। क्यों बचे रहते हैं? क्योंकि जो प्लाज्मोडियम जो पैरासाइट है वो कई बार पहचान नहीं पाता है जो हेट्रोजाइगस है, क्योंकि ये डिजीज तो शो करते नहीं है, ठीक है, पर इनको पहचान नहीं पाता है, ठीक है, तो इसमें रिसाइड नहीं करता है, ठीक है, वो नहीं करता है, ठीक। इसमें होता क्या है बेसिकली सिकल सेल एनीमिया में ग्लूटामिक एसिड जो है GCAG, GAG होता है या CAG होता है, CAG रखते हैं, CAG जो है जो कि ग्लूटामिक एसिड के लिए कोड करता है, ये इसको एक बार देख लीजिएगा, मेरे ख्याल से CAG ही होता है। वो किस पे करने लगता है, वैलिन के लिए कोड करने लगता है, और इसका चेंज क्या हो जाता है, GUG हो जाता है, GUG हो जाता है। सिक्स्थ पोजीशन पे बीटा ग्लोबिन चेंज होती है, उसकी सिक्स्थ पोजीशन पे ऐसा होता है। कैसे होता है? ये पॉइंट म्यूटेशन की वजह से होता है। जो ग्लूटामिक एसिड के लिए कोड कर रहा था जेनेटिक कोड जो, वो अब वैलिन के लिए कोड करने लगता है। इसी को हम कहते हैं सिकल सेल एनीमिया होना, क्योंकि जेनेटिक डिसऑर्डर की वजह से ये हुआ, ठीक है। इसमें आरबीसीज जो हैं वो नॉर्मल ना रह के वो सिकल शेप्ड बन जाते हैं, ठीक है, जिससे कि उनकी बहुत जल्दी डेथ हो जाती है, क्योंकि फिर स्प्लीन इसको ले जाके मार देती है, ठीक है, ठीक है। स्प्लीन को कहा जाता है ना ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी, तो स्प्लीन में जाके फिर ये मर जाते हैं। इनकी लाइफ साइकिल अगर 120 दिन की होती है तो बहुत जल्दी ही ये मर जाते हैं, ठीक है, इसीलिए अनीमिया हो जाता है इनको, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, जो हीमोग्लोबिन की चेन है उसमें आरबीसी का मतलब जो आरबीसी का शेप है वो चेंज हो जाता है, ठीक है। तो इसको क्वालिटेटिव मतलब क्वालिटेटिव वे में ये इफेक्ट कर रही है, ठीक है। अभी हम आगे बढ़ेंगे।
ठीक है, आते हैं फिनाइल कीटोन यूरिया पे। ठीक है, इनबॉर्न एरर ऑफ मेटाबॉलिज्म है ये, इनबॉर्न एरर ऑफ मेटाबॉलिज्म है, ऑटोसोमल रेसेसिव डिसऑर्डर है, ऑटोसोमल रेसेसिव डिसऑर्डर है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। फिनाइल एलेनिन क्या होता है, टायरोसिन में कन्वर्ट कर जाता है और फिर यही चीज स्टोर होने लगती है और स्टोर होने के बाद क्या होता है, मेंटल रिटार्डेशन कॉज कराती है। आप लोग मतलब कोई भी अपना मेंटल रिटार्डेशन देखेगा नहीं, वो और भी रीज़न होते हैं, वो इस वजह से ही हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। ठीक है, तो ये इनबॉर्न एरर है क्योंकि जेनेटिक डिसऑर्डर्स की बात करें सब इनबॉर्न एरर ऑफ मेटाबॉलिज्म है। अगला आते हैं थैलेसीमिया पे। थैलेसीमिया बच्चों ऑटोसोमल रेसेसिव डिजीज है। सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे यही सब चीज़ें याद रखना है कि ऑटोसोमल रेसेसिव है या नहीं, या ऑटोसोमल डोमिनेंट है, यही सब बातें याद रखनी, जिसमें कि ज़्यादातर आपको ऑटोसोमल रेसेसिव दिखे होंगे। आगे आते हैं थैलेसीमिया, ये दोनों सेक्सेस को बराबर असर करता है। ठीक है, दोनों सेक्सेस को बराबर असर डालता है। आरबीसीज इसमें छोटे होते हैं और शॉर्ट लिव्ड होते हैं। आरबीसीज छोटे होते हैं और शॉर्ट लिव्ड होते हैं। यहाँ पे क्या होता है बच्चों, ये क्वांटिटेटिव तरीके से आरबीसीज के हीमोग्लोबिन के प्रोडक्शन में फर्क डालता है। क्यों, कैसे होता क्या है, होता क्या है कि अल्फा थैलेसीमिया और बीटा थैलेसीमिया दो तरह के थैलेसीमिया होते हैं। ठीक है, अल्फा थैलेसीमिया जो है दो चेन, असल में हीमोग्लोबिन की बच्चों दो अल्फा और दो बीटा चेन से बनता है। ठीक है, तो इसमें होता क्या है कि अल्फा चेन में जब कोई प्रॉब्लम आए, कोई म्यूटेशन आ जाए, किसी भी वजह से कोई दिक्कत आए, तो ये करता क्या है कि वहाँ पे कुछ कम अमीनो एसिड्स बनते हैं वो उस, ठीक है, तो वो अल्फा चेन में जब प्रोडक्शन कम होने लगे तो क्या होगा, अल्फा थैलेसीमिया हो जाएगा। और जब बीटा चेन में प्रोडक्शन कम होने लगे तो बीटा थैलेसीमिया हो जाएगा। और एक की होती, सिर्फ एक की बंद अगर कम हो गई तो दूसरे की ज़्यादा हो जाएगी, रिलेटिवली ज़्यादा हो जाएगी। ठीक है, तो फिर ये वही हीमोग्लोबिन को असर डालते हैं और हीमोग्लोबिन पे असर डालते हैं तो आरबीसीज पे भी असर डालते हैं, क्योंकि आरबीसीज पे ही तो हीमोग्लोबिन होता है। तो इसके बाद क्या होगा, फिर आरबीसीज फिर मारे जाते हैं कि भाई साहब तुम गलत हो। ठीक, तो ये क्वांटिटेटिव वे में असर डालते हैं क्योंकि ये कम ग्लोबिन चेन में कम प्रोडक्शन को मतलब दर्शाते हैं, इसलिए ऐसा होता है। ठीक है, तो RBCs are short lived and small, छोटे हो जाते हैं और शॉर्ट लिव्ड हो जाते हैं। ठीक है, because disease causes breakdown of RBCs. ठीक, अब आगे आते हैं डिसऑर्डर्स ऑफ क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटीज। ठीक, क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटीज के डिसऑर्डर्स देख लेते हैं। ऑटोसोमल एबनॉर्मेलिटीज होती हैं कुछ, और उनके एग्जाम्पल है, सिर्फ एक एग्जाम्पल है आपके कोर्स में जो कि है डाउन सिंड्रोम। डाउन सिंड्रोम मतलब नीचे जा रहा है, सब नीचे जा रहा है बच्चों, सब नीचे जा रहा है। सब नीचे कैसे जा रहा है?
डाउन सिंड्रोम में काफी चीजें इनकी, जैसे ये फोटो दिख रही होगी आपको, ठीक है, क्या है, मेंटल रिटार्डेशन। एक तो आप ये एक चीजें हर जगह लगा सकते हैं, मेंटल रिटार्डेशन, ठीक। कैरेक्टरिस्टिक्स आईज, आईज में का आप रहने दिए, मेंटल रिटार्डेशन याद रखिए, प्रोट्रूडिंग लार्ज रिंकल्ड टंग, ठीक है, और कुछ शॉर्टेंड फिंगर्स और कॉन्जेनाइटल हार्ट डिजीज, कुछ ऐसी डिजीजेस हैं ये यहाँ पे हर चीज़ें गड़बड़ा रही है मामला, ठीक। ट्राइसोमी ऑफ 21st chromosome से होता है, ये बात सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर आपको कल को कैरियोटाइप दे दे किसी डिजीज का बना के, ठीक है, और उसमें आपको दे दे कि एक क्रोमोसोम 21st chromosome, मान लीजिए 22 क्रोमोसोम बना के दे दिए, और अगर 21st chromosome पे आपने देखा कि एक क्रोमोसोम एक्स्ट्रा दिख रहा है, तो वो क्या डिजीज शो करेगा, वो क्या करेगा, डाउन सिंड्रोम शो कर रहा है, ठीक है। कोई प्रॉब्लम? अगर उसी में अगर ट्राइसोमी ऑफ एक्स क्रोमोसोम दिखाए, यानी एक्स क्रोमोसोम एक्स्ट्रा दिख जाए 23rd pair में, तो फिर क्या होगा, वो क्लाइनफेल्टर्स होगा। और अगर वो एक ही क्रोमोसोम दिखाए, मोनोसोमी ऑफ एक्स क्रोमोसोम, तो फिर क्या होगा, वो टर्नर सिंड्रोम हो जाएगा। ये दोनों ही सेक्स क्रोमोसोम की एबनॉर्मेलिटीज हैं, जैसा कि आपको समझ में आ रहा है, और वो वाली क्या थी, ऑटोसोमल एबनॉर्मेलिटीज थी, ठीक। तो यानी अगर 21वें क्रोमोसोम पे एक कैरियोटाइप एक्स्ट्रा बन के आ जाए तो आप उसको क्या कहेंगे, वो क्या होगा, डाउन सिंड्रोम हो जाएगा, ठीक। सेक्स क्रोमोसोम की एबनॉर्मेलिटीज में क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, इसको आप बस ऐसे देख लीजिए, XXY, ठीक। इसको अगर आपने इतना भी याद रख लिया कि XXY क्या है, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम है, कहीं लिख लीजिए, 4 बार लिख लीजिए, XXY जो है वो क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम है, जहां पे एक एक्स क्रोमोसोम बढ़ जाता है, ट्राइसोमी ऑफ एक्स क्रोमोसोम हो जाता है। अगर आपने इतना भी याद कर लिया तो आप ये वाला पॉइंट तो लिख ही लेंगे, ट्राइसोमी ऑफ एक्स क्रोमोसोम, ठीक। और इसके बाद एक एक्स क्रोमोसोम एक्स्ट्रा बढ़ा, यानी एक दिमाग में ऐसा बना लीजिए कि एक एक्स क्रोमोसोम एक्स्ट्रा बढ़ रहा है, तो यानी फीमेल कैरेक्टर कहीं ना कहीं क्या होगा, बढ़ रहा होगा। फीमेल कैरेक्टर बढ़ना या मेल कैरेक्टर को कम करना, ठीक। तो यहाँ पे अब कुछ पॉइंट्स क्या हो गए, ओलिगोस्पर्मिया, स्पर्म काउंट कम हो जाएगा, ठीक। ब्रेस्ट डेवलपमेंट यानी फीमेल कैरेक्टर बढ़ रहा है, यहाँ मेल कैरेक्टर कम हो रहा था, यहाँ फीमेल कैरेक्टर बढ़ रहा है। लॉन्ग आर्म्स एंड लेग्स, इसको आप अगर ना भी करें, 2 पॉइंट भी अगर याद रखें तो बहुत ज़रूरी है। ये इस तरह से आप याद कर सकते हैं क्योंकि सिलेबस बहुत है लास्ट टाइम पे। ये चीज़ें अगर याद रहें, मैं ये नहीं कह रहा आप और पॉइंट्स ना देखें, लेकिन इज्जत बचाने भर का तो पहले देखिए, ठीक है। <laughs> तो पहले XO, Turner syndrome में क्या है, XO है, ठीक है। XO का मतलब एक एक्स क्रोमोसोम कम है, तो जो मेल्स टर्नर सिंड्रोम में जिनमें होगा, जिन बच्चों में, उनमें क्या होगा, मोनोसोमी ऑफ एक्स क्रोमोसोम, तो यानी फीमेल कैरेक्टर क्या होगा, जिन फीमेल्स में अगर ये फीमेल्स में हो रहा है तो इमेच्योर फीमेल्स होंगी, स्टेराइल फीमेल्स होंगी, क्योंकि एक एक्स क्रोमोसोम कम है, ठीक है, एक एक्स क्रोमोसोम कम है।
यहाँ पे वेब्ड नेक देखा गया है और बिलो एवरेज इंटेलिजेंस है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ हमारी बातें खत्म हुई। आगे आते हैं कुछ पार्ट पे, एन्यूप्लॉइडी और यूप्लॉइडी पे आते हैं, ठीक है। एन्यूप्लॉइडी क्या होती है बच्चों? कभी भी जब क्रोमोसोम में क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटीज में है, जीनोमैटिक म्यूटेशंस में आता है ये। जीनोमैटिक म्यूटेशंस मतलब क्रोमोसोम के डिफेक्ट्स में आता है ये, ठीक है। तो इसमें क्या है, सबसे पहले एन्यूप्लॉइडी और यूप्लॉइडी आते हैं दो पार्ट में। यूप्लॉइडी में क्रोमोसोमल सेट्स में चेंज आता है, ठीक है, और यहाँ पे सेट्स में चेंज नहीं आता है, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, सेट में चेंज। अब बच्चों देखते हैं जीनोमैटिक म्यूटेशंस, ठीक है। जीनोमैटिक म्यूटेशंस क्या होते हैं? जब क्रोमोसोम नंबर में चेंज आ जाए, क्रोमोसोम के नंबर में चेंज आ जाए तो हम क्या कहते हैं उसको, जीनोमैटिक म्यूटेशन। जब पूरे होल जीनोम में क्रोमोसोम नंबर में चेंज आ जाए, ठीक है, ठीक है। तो जीनोमैटिक म्यूटेशंस क्या है, दो पार्ट में है। क्या है, हो सकता है या तो एन्यूप्लॉइडी हो सकता है या यूप्लॉइडी हो सकता है, ठीक है। यूप्लॉइडी में क्या होता है, क्रोमोसोम सेट्स में चेंज आ जाता है, इसमें सिर्फ नंबर में चेंज आता है, ठीक है, सिर्फ क्रोमोसोम नंबर में चेंज आता है, ठीक है। क्रोमोसोम नंबर में चेंज कैसे हो सकता है, अलग अलग टाइप है इसके, ठीक है। या तो ये क्या हो सकता है, बताइए बताइए, या तो कुछ कम हो सकता है क्रोमोसोम नंबर। मान लीजिए किसी का 2n chromosome number है यानी डिप्लॉयड है, तो क्या हो सकता है, या तो कम हो सकता है या तो ज्यादा हो सकता है, ठीक है। यानी ये क्या हो सकता है, बोलिए बोलिए, मोनोसोमी हो सकता है, ठीक है। मोनोसोमी क्या होगा, मोनोसोमी का एग्जाम्पल क्या हुआ, 2n - 1 कह दूं मैं, ऐसा कहूंगा तो मान जाएंगे। अगर मैंने यहां पे नलीसोमी कहा तो 2n - 2 मान जाएंगे। अगर मैंने टेट्रासोमी कहा तो 2n + 2 हो जाएगा, कोई डाउट। ट्राइसोमी कहा तो 2n + 1 हो जाएगा, कोई डाउट, ठीक। एक क्रोमोसोम बढ़ गया या कम हो गया, बहुत सिंपल सी चीज है। ऐसे ही यूप्लॉइडी की बात करें, यूप्लॉइडी में क्या हो सकता है, या तो एक सेट या तो single set of chromosome present है, single set of chromosome present है यानी हैप्लॉइड की बात कर रहे हैं हम, मोनोप्लॉइड की बात कर रहे हैं, ठीक।
हैप्लॉइड की बात कर रहे हैं, ठीक है। या हो सकता है पॉलीप्लॉइड हो, पॉलीप्लॉइड यानी multiple sets of chromosome present हो। हैप्लॉइड के इंडिविजुअल्स में जनरली क्या होता है, कोई जैसे कि ड्रोन्स की बात आप करें, हैप्लॉइड इंडिविजुअल है, अगर उसमें वो मोनोप्लॉइड का अगर एग्जांपल अगर आप देखें या उसमें देखें, ड्रोन्स में देखें, तो उसमें क्या होता है कि जब भी वो मल्टीप्लाई होते हैं तो कैसे होता है, या उनका प्रोडक्शन होता है वो कैसे होता है, कभी भी उसमें हमेशा पार्थिनोजेनेसिस के थ्रू होता है, ठीक है। कभी भी उसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन प्रॉपर वे में नहीं हो पा रहा है, ठीक है। तो और आगे आते हैं पॉलीप्लॉइड, जिसमें कि मल्टीपल सेट्स ऑफ क्रोमोसोम पाए जाते हैं, ठीक है। सो this is all. ये पार्ट छोटा सा है पर इंपॉर्टेंट है, इसको देख के जाइएगा, बिल्कुल देख के जाइएगा। और उम्मीद है आपको ओवरऑल लेक्चर ठीक ठाक समझ में आया होगा। बच्चों पढ़ते रहिए, परेशान मत होइए, हो जाएगा सब। एक चैप्टर अगर आज आपने ये देखा है तो पूरा इस चैप्टर को पूरा दिन बहुत कायदे से रिवाइज करिएगा, इंपॉर्टेंट चीज़ें बहुत ध्यान से देखिएगा। आप कुछ चीज़ें जो कि फंसा रही हूँ आपको बहुत ज़्यादा, उसमें अगर वो इंपॉर्टेंट है तभी उसमें घुसिएगा, अदरवाइज अभी मत घुसिएगा। तो ठीक है, so this is all. So I am Yashesh Srivastava signing off. Bye bye बच्चों।